टीवी का लोकप्रिय शो नाटी पिंकी की लंबी लव स्टोरी को शुरू हुए अभी कुछ समय ही बीता है, पर अपनी दिलचस्प कहानी की वजह से लगातार ये सुर्खियों में बना हुआ है। शो की कहानी पिंकी नाम की एक कम लंबाई वाली लड़की की प्रेम कहानी है, जिसे अभिनेत्री Riya Shukla पिंकी के रूप में काफ़ी अच्छे से पर्दे पर उतार रही हैं और काफ़ी कम समय में ही दर्शकों की फेवरेट बन गई हैं। लेकिन दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको इनके बारे में नहीं, बल्कि इनकी सैलरी, property और लाइफस्टाइल के बारे में बताने वाले हैं, जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएँगे। अगर आप भी इनसे जुड़ी इन सभी बातों को जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें और साथ ही रिया के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। नाटी पिंकी की लंबी लव स्टोरी सीरियल में पिंकी का किरदार निभा रही अभिनेत्री रिया शुक्ला का जन्म 1 जनवरी उन्नीस को लखनऊ में हुआ था। इसलिए इनकी शुरुआती पढ़ाई वहीं के M K S D inter college से हुई, जिसके बाद इन्होंने यूपी यूनिवर्सिटी से अपनी ग्रेजुएशन पूरी की। अगर बात की जाए इनके एक्टिंग करियर की तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआत साल 2015 की फ़िल्म नील बट्टे सन्नाटा में स्वरा भास्कर की बेटी अप्पू का किरदार निभाकर की थी, जिसके बाद इन्होंने हिचकी और थर्ड आई जैसी कई फ़िल्मों में काम किया। वहीं आज ये कलर्स के शो नाटी पिंकी की लंबी सी लव स्टोरी में पिंकी का लीड रोल निभा रही हैं, जिसे निभाने का ये पर डे तीस हज़ार चार्ज करती हैं और अपनी इसी कमाई से इन्होंने मुंबई में तीन करोड़ का एक फ्लैट खरीदा है, जो तीन कमरों वाला है और काफ़ी बड़ा है। पर property से ज़्यादा ये अपनी लाइफस्टाइल पर ज़्यादा पैसे खर्च करती हैं और एक लग्जरी लाइफस्टाइल जीती हैं। शुरू करें इनके ड्रेसेस से तो अपनी रियल लाइफ में इंडियन से लेकर वेस्टर्न सभी तरह के ड्रेसेस पहनती हैं, जिनमें अनारकली सूट, शॉर्ट ड्रेस और शॉर्ट फ्रॉक सभी शामिल हैं और सभी में ये काफ़ी सुंदर दिखती हैं। पर इनकी ये सुंदर सी ड्रेस करीब दस हज़ार की होती है। वहीं बात करें इनके शूज़ की तो इनके पास ड्रेस से मैचिंग शूज़ का एक बड़ा कलेक्शन है, जिनमें short boot, sneakers and heels सभी शामिल हैं, जो प्यूमा और बनाना रिपब्लिक जैसे ब्रांड के होते हैं। इसलिए इनके एक पेयर शूज़ की कीमत करीब पंद्रह हज़ार तक होती है। कपड़ों और जूतों के साथ साथ ये खुद को और भी अट्रैक्टिव बनाने के लिए ब्रांडेड मेकअप यूज़ करती हैं, पर बहुत ही कम मेकअप इस्तेमाल करती हैं। लेकिन इनका मेकअप काफ़ी महँगा होता है। इनकी एक लिपस्टिक की कीमत पाँच हज़ार तक होती है, जो लॉरियल पेरिस ब्रांड की होती है। अब अंत में बात करते हैं इनके कार कलेक्शन की तो ये ह्यूंडई वर्ना कार की मालकिन है। वहीं अगर बात करें इनके निजी ज़िंदगी की तो खबरों के मुताबिक ये अपने को स्टार पुनीत चौकसे को डेट कर रही हैं, जिस पर इन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं कहा है। फ़िलहाल ये अपने पिता सुशील और माता माधुरी के साथ मुंबई के बांद्रा वाले घर में खुशहाल ज़िंदगी बिता रही हैं और अपने करियर पर फोकस कर रही हैं। तो दोस्तों, पिंकी के रूप में आपको रिया का अभिनय कैसा लगा, आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।